उत्तर प्रदेश के लाखों छात्रों के लिए राहत भरी खबर है, क्योंकि मैंने कुछ दिन पहले ही टीजीटी और पीजीटी को लेकर एक वीडियो में यह नोटिफिकेशन बताया था कि कुछ ही दिनों में इसका वैकेंसी आने वाली है, जो आज आ चुकी है। तो आइए चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि यूपी टीजीटी 2022 की वैकेंसी डिटेल जान लेते हैं, इसके बाद पीजीटी के बारे में जानेंगे। सबसे पहले यूपी टीजीटी 2022 आप देख रहे हैं, अप्लीकेशन फार्म भरने की जो डेट है वो नौ छः दो हज़ार बाईस यानी आज ही से प्रारंभ हो गया है और इसका लास्ट डेट है तीन सात दो हज़ार बाईस यानी तीन जुलाई दो हज़ार बाईस तक इसका एप्लीकेशन फार्म भरने की लास्ट डेट है। फीस की बात करें तो जनरल ओबीसी सात सौ पचास रुपया है, ईडब्ल्यूएस सात सौ पचास रुपया है, एससी कैटेगरी के लिए चार सौ पचास रुपया है और एसटी कैटेगरी के लिए दो सौ पचास रुपया है। इसके बाद ऑनलाइन पेमेंट किया जा सकता है, चाहे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के माध्यम से। और सेकंड ऑप्शन है ई चालान के माध्यम से भी आप शुल्क जमा कर सकते हैं। इसके बाद इसका एग्ज़ाम डेट, एग्ज़ाम डेट अभी तक क्लियर नहीं है, लेकिन कुछ दिनों में इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो अभी कमिंग सून में ये है। एज की बात करें टीजीटी 2022 के लिए तो मिनिमम एज 21 वर्ष होना चाहिए और मैक्सिमम एज की कोई सीमा नहीं है, कितने भी उम्र का कोई भी विद्यार्थी हो वो अप्लाई कर सकता है। इसके बाद टोटल वैकेंसी जो है पैंतीस सौ उनतालीस है पूरी टीजीटी के लिए। और पीजीटी की वैकेंसी अलग है, लेकिन ये केवल टीजीटी के लिए है पैंतीस सौ उनतालीस। इसके बाद एलिजिबिलिटी क्या है इसका टीजीटी 2022 वैकेंसी की, बैचलर डिग्री होना चाहिए विथ रिलेटेड सब्जेक्ट में। इसके बाद बीएड पास होना चाहिए। जो टीजीटी होता है वो बीएड वालों के लिए ही खास तौर से होता है और इसमें बैचलर डिग्री कोई सब्जेक्ट जिसमें है उसमें होना चाहिए। इसके बाद बीएड एग्ज़ाम पास होना चाहिए। इसके बाद इसका वैकेंसी डिटेल्स के बारे में जानते हैं कि टीजीटी जो होता है ट्रेनेड ग्रेजुएट टीचर टीजीटी बालक के लिए कितने पोस्ट हैं और ट्रेनेड ग्रेजुएट टीचर टीजीटी यानी बालिका के लिए कितने टोटल पोस्ट हैं। देखिए जनरल में 1840 है ये बालकों के लिए, इसके बाद ओबीसी के लिए है आठ सौ छाछठ, एससी के लिए है 503 और एसटी के लिए है चार और टोटल बालकों के लिए जो वैकेंसी है टोटल बत्तीस तेरह यानी तीन हज़ार दो सौ तेरह वैकेंसी है केवल बालकों के लिए। बालिका के लिए देखें तो जनरल में 212, ओबीसी में तिरासी और एससी में इकतीस, एसटी में कोई भी पोस्ट नहीं है बालिका के लिए और टोटल पोस्ट है 326 यानी ये बालिका के लिए है और टोटल बालक के लिए बत्तीस तेरह टोटल वैकेंसी है। कौन कौन से सब्जेक्ट में वैकेंसी है आ, इसका मैं विवरण बता दे रहा हूँ। तो टीजीटी 2022 के सब्जेक्ट की बात करें तो सबका मैं नाम बता रहा हूँ कौन कौन से सब्जेक्ट में वैकेंसी निकल रहा है और इसका डिटेल्स पूरा आप जाकर सरकारी रिजल्ट पर या इसका नोटिफिकेशन मैं इस वीडियो के लिंक में दे दूंगा, आप वहां जाकर अच्छे से इसको पढ़ सकते हैं। इंग्लिश में है, हिंदी में है, मैथ में है, सोशल साइंस में है, संस्कृत में है, फिजिकल एजुकेशन में है, साइंस में है, होम साइंस में है, आर्ट में है, कॉमर्स में है, सिंगिंग म्यूजिक में है, एग्रीकल्चर में है, बायोलॉजी में है, उर्दू में है, म्यूजिक प्लेइंग में है। इतने सब्जेक्ट में ये टीजीटी 2022 के लिए वैकेंसी निकल रहा है। इसके बाद जानते हैं कि UP pgt 2022 vacancy क्या है। UP pgt 2022 इसमें जान लेते हैं इसका डिटेल्स क्या है। ऑनलाइन फॉर्म भरने का डेट जो टीजीटी का है वही इसका भी है, नौ छः दो हज़ार बाईस से लास्ट डेट तीन सात दो हज़ार बाईस को। इसके बाद फीस जनरल ओबीसी 750 है और ईडब्ल्यूएस शायद इसमें कम है, 650 ही लग रहा है, एससी में 450 है। ऑनलाइन पेमेंट किया जा सकता है और ई चालान के माध्यम से किया जा सकता है। ऑनलाइन पेमेंट में डेबिट, क्रेडिट या नेट बैंकिंग जो भी हो। और इसमें एसटी का कोई पोस्ट नहीं है, इसलिए इसका फीस का कोई डिटेल्स नहीं है। और एग्ज़ाम डेट इसका भी अभी आया नहीं, नोटिफिकेशन आएगा। एज की बात करें तो इसमें भी मिनिमम इक्कीस ईयर एज है और मैक्सिमम एज की कोई सीमा नहीं है, किसी भी उम्र के विद्यार्थी जो है वो भर सकते हैं। वैकेंसी टोटल, इसमें टोटल जो वैकेंसी है वो 624 ही है। इसके बाद एलिजिबिलिटी की बात करें तो master degree with related subject जो पीजीटी होता है, ये टीजीटी के तरह बीएड धारकों के लिए नहीं होता है। इसमें जो मास्टर डिग्री वाले विद्यार्थी होते हैं वो केवल सामान्य पीजी किए हैं वही भर सकते हैं, वो भर सकते हैं और इसमें बीएड अनिवार्यता नहीं होता है। इसके बाद इसका पोस्ट डिटेल्स की बात करें तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर पीजीटी बालक के लिए जनरल में 332 है, ओबीसी में एक सौ तिरपन है, एससी में चौंसठ है और टोटल पाँच सौ उनचास है ये बालक के लिए। इसके बाद बालिका के लिए देखिए पोस्ट ग्रेजुएट टीचर बालिका के लिए जनरल में छप्पन है, ओबीसी में ग्यारह है, एससी में आठ है और टोटल पचहत्तर है। यानी बालकों के लिए पाँच सौ उनचास है और बालिका के लिए पचहत्तर है, जो पीजीटी 2022 है। केवल master degree with related subject में होना चाहिए। इसका भी नोटिफिकेशन विस्तृत रूप से आप पढ़ सकते हैं। मैं इसका नोटिफिकेशन वीडियो के लिंक में दे दूंगा, आप जाके वहां से भर सकते हैं। तो ये काफ़ी उत्तर प्रदेश के हज़ारों लाखों छात्रों के लिए राहत भरी खबर है कि वर्षों से जो इंतज़ार कर रहे हैं टीजीटी और pgt vacancy का, वो तैयारी किए हैं, उम्र बीतता जा रहा है, बहुत सारे मानसिक तनाव भी हो गए थे छात्रों में, लेकिन उनके लिए अब राहत भरी खबर है क्योंकि वैकेंसी आ गई है। हमने कुछ दिन पहले वीडियो में ही एक नोटिफिकेशन में अपडेट दे दिया था कि कुछ ही दिनों में इसका वैकेंसी आने वाले हैं और जो विद्यार्थी हमारा वो वीडियो देखे होंगे वो जानते होंगे। तो आप तुरंत इसको फॉर्म को अप्लाई करिए। और पीजीटी 2022 के सब्जेक्ट की बात करें कि कौन-कौन से सब्जेक्ट में वैकेंसी आया है तो उसका मैं नाम बता दे रहा हूँ और विस्तृत नोटिफिकेशन आप जाके वीडियो के लिंक के डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं। और सब्जेक्ट है सिविक्स है, केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, बायोलॉजी है, जियोग्राफी है, मैथ है, इंग्लिश है, सोशियोलॉजी है, इकोनॉमिक्स है, हिस्ट्री है, हिंदी है, एग्रीकल्चर है, एजुकेशन ब्रांच है, साइकोलॉजी है, संस्कृत है, आर्ट है, कॉमर्स है और होम साइंस है। इतने सब्जेक्टों में ही पीजीटी 2022 का वैकेंसी आया है।